धर्मवीर जी, किसके वोट काटेंगे? मुझे पता है आप इस बात पर बुरा मान जाते हैं, आप कहते हैं कि नहीं हम तो किंग मेकर बनेंगे। किसके वोट काटेंगे धर्मवीर जी मध्य प्रदेश और राजस्थान में?
देखिए मानक जी, ये तो जनता <clears throat> तय करेगी कि किसको वोट देना है।
हाँ।
और राजस्थान में congress के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर चल रहा है, वहां congress congress को ही हरा रही है, और मध्य प्रदेश में भी कुछ इसी तरीके का मामला चल रहा है। तो ये दोनों पार्टियां या जितनी भी पार्टियां लड़ रही हैं, चाहे वो पांचों राज्यों में, ये अपना अपना वोट लेके जाएंगे, कौन किसका वोट काटेगा ये तो जनता जो है तय करेगी किसको वोट देना है और किसको नहीं देना है। लेकिन जो आपने अभी बड़े भाई भाटी जी की बात सुनी और मैं भी सुन रहा था, तो ये कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। तो ये जो इंडिया गठबंधन था, इसका हाल हश्र आप देख रहे हैं कि ये सत्ता के लालची लोग हैं जो किसी भी सूरत में सत्ता प्राप्त करना चाहते हैं। इनका कोई एजेंडा नहीं है। अगर इनके घोषणा पत्र पर आप जाएंगे तो पिछले घोषणा पत्र की पांच परसेंट बातें भी इन्होंने पूरी नहीं की होंगी, चाहे वो bjp के लोग हैं, चाहे congress के लोग हैं, चाहे दूसरी पार्टियों के लोग हैं। तो जनता इनको अच्छी तरह देख रही है मानक जी, और जनता इस बार ऐसा आ, मत देगी कि चौंकाने वाले रिजल्ट आएंगे, क्योंकि ये गांव गरीब के लोग, ये किसान मजदूर दलित शोषित वंचित समाज के लोग अपने हक अधिकार का उपयोग बाबा साहब के संविधान में दिए हुए वोट की ताकत से बखूबी करने वाले हैं, और उसी से ये बहुजन समाज की ताकत बनेगी। और इन सत्ताधारी पूंजीवादी और सामंतवादी सोच के जो लोग हैं उनको इस वोट में हार मिलने वाली है।
अरे समाजवादी हैं, समाजवादियों को कहां आप पूंजीवादी और सामंतवादी कह रहे हैं?
मेरा तो यही मानना है मानक जी।
समाजवादी हैं राजकुमार भाटी तो, और उनकी पार्टी Akhilesh Yadav जी।
अरे कैटरीना कैफ नाचती थी सैफई में, अब वहां पर बग्गी भी नहीं चल रही है। तो ये नाम के समाजवादी हैं, ये नाम के समाजवादी हैं। एक मध्य प्रदेश में रघु ठाकुर हैं हमारे बड़े भाई, वो एक्चुअल समाजवादी नेता हैं। ये तो जो है समाजवादियों का नाम लेकर के ये नकली समाजवादी हैं, समाजवादी पार्टी के लोग। इसीलिए आज congress भी इनको भाव नहीं दे रही है और ये हाशिए पर उत्तर प्रदेश में जाने वाले हैं, ये पूरे देश में हाशिए पर जाने वाले हैं, क्योंकि जब ओबीसी की बारी आती है तो अट्ठावन एसडीएम में से बावन चौवन एसडीएम यादव महासभा के लग जाते हैं, ये कोटा तो सारा खा जाते हैं। तो इनका जो आचरण है वो ना ओबीसी के प्रति, और आज जो आजम खान साहब की जो दुर्गति हो रही है वो समाजवादी पार्टी की वजह से हो रही है।
मतलब ओके ओके, मतलब धर्मवीर चौधरी, ओके धर्मवीर जी आप ये कह रहे हैं राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी की पार्टी, भाटी साहब आप ही के पास आ रहा हूं एक सेकंड।
शिवपाल जी के खिलाफ तो कोई जांच केंद्र सरकार ने नहीं की, और जो की है वो लंबित कर रखी है।
मतलब आप धर्मवीर जी ये कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी और congress पार्टी का जो अलायंस है, जो बनने की कोशिश हो रही है मध्य प्रदेश में, वो नहीं बन पाएगा और बनेगा तो भी कुछ नहीं कर पाएगा।
नहीं बनेगा,
देखिए, जो अभी जी ने
भाटी
बिल्कुल नहीं बनेगा,
बात की,
साहब एक सेकंड,
कम से कम ये तो स्पष्ट है कि समाजवाद, हम समाजवादी हैं, भारतीय जनता पूंजीवादी है, ये तो सब जानते हैं, पूरा देश जानता है।
बिल्कुल नहीं बन,
लेकिन धर्मवीर जी की पार्टी कौन सी वादी है? एक बार मान्यवर कांशीराम जी से पत्रकारों ने पूछा, हर्षवर्धन जी को याद होगा कि आप समाजवादी हैं या पूंजीवादी हैं? तो कांशीराम जी ने जवाब दिया, हम अवसरवादी हैं, हम ना समाजवादी हैं ना पूंजीवादी हैं, हम अवसरवादी हैं। तो धर्मवीर जी, क्या यही बात मानी जाए, आप अवसरवादी हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। 2000 साल की वर्ण व्यवस्था में दलितों को, शोषितों को, वंचितों को जो अवसर नहीं मिले हैं, हम चाहते हैं कि इस देश में मजबूत सरकार ना बने, मजबूर सरकार बने। यही मान्यवर साहब काशीराम जी कहते थे। और, और मान्यवर साहब काशीराम जी ने कहा था कि हम अवसरवादी हैं। मैं, मैं खुद कहूंगा कि इन समाज को जो शोषित वंचित समाज है, दलित समाज के लोग हैं, ओबीसी समाज के लोग हैं, इनको अवसर नहीं मिले हैं 70 सालों में।
ओके, मतलब धर्मवीर चौधरी, धर्मवीर जी, इसका मतलब, इसका मतलब यह हुआ, धर्मवीर जी,
जितने ज्यादा अवसर इनको मिलेंगे उतने ही ये आगे जाएंगे। लेकिन, लेकिन आप जैसे समाजवादियों से और congress के सामंतवादी पूंजीवादियों से बचकर रहने की आवश्यकता है।
ओके धर्मवीर जी, इसका मतलब यह हुआ मध्य प्रदेश राजस्थान में कांटे की टक्कर में जिस पार्टी को जरूरत पड़ेगी सरकार बनाने के लिए, bjp या congress, आप क्या दोनों के साथ जा सकते हैं?
बिल्कुल जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं।
बहुत ही बढ़िया, <laughs> बहुत ही बढ़िया। अब बता।